जैस्री राम दोस्तों कैसे हैं आप सब और आज किस नई वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों ATM डेविट कार्ड लेने के लिए कितना एज होना जरूरी है ये क्वेस्चन अक्सर आप सब के मन में चलते ही रहता है और हमारे चैनल पर भी बहुत सारे लोग कमेंड करते हैं कि सर ATM डेविट कार्ड लेने के लिए कितना एज होना जरूरी है दोस्तों कई लोग बोलते हैं 12 साल में ATM डेविट कार्ड मिल जाता है और कई लोग बोलते हैं 15 साल की एज में ATM डेविट कार्ड मिल जाता है और कई लोग बोलते हैं दोस्तों कि 18 से कम वाले debit card नहीं ले सकते तो आज हम जानेंगे दोस्तों ATM debit card लेने के लिए सही age criteria क्या है क्या 18 से कम वाले भी ATM debit card ले सकते हैं तो अगर आपको जानना है तो इस वीडियो के end तक बने रहे वीडियो को अभी से लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले हलो गाईस मैं हूं राहूल वर्मा स्वागत है आपका हमारे चैनल टेकनिकल सीजी बॉय में सिधी बात नोबकवास तो चलिए कुछ नया जाने दोस्तो सबसे पहले तो आपको बता दूँ अगर आपका age 18 साल से ज्यादा है तो आपको debit card लेने के लिए परिशान होनी की जरूरत बिलकुल भी नहीं है दोस्तो आपको debit card बहुत ही असानी से मिल जाएगा जा करके आपको अपने branch में debit card apply करना है 7-15 दिन के अंदर में आपको आपके register address पर debit card deliver हो जाएगा दोस्तो आप online net banking के जरिये भी debit card apply कर सकते हैं तो आप 18 साल से ज्यादा के हैं तो आपको tension नहीं लेना है तो चलिए दोस्तो अब बात करते हैं जिनका उमर 18 साल से कम है और 10 साल से ज्यादा है तो आपको बता दूं दोस्तो जिनका उमर 18 साल से कम है उनको भी debit card मिल सकता है कौन-कौन सा rule है क्या-क्या guideline है इसको आपको जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है तो इस वीडियो का कोई भी part skip ना करे दोस्तो यहाँ पर एक common solution है जिसको आपको बता दूं इसको आप follow करके easily debit card ले सकते हैं दोस्तो आपका एज जितना भी हो रहा हो फर्क नहीं पड़ता बस यहाँ पर आपको थोड़ा सा अच्छे से समझना है दोस्तो अगर आपका उम्र 18 साल से कम है या फिर ज्यादा है और आप किसी भी bank में अपना saving account open करवा रहे हो चाहे आपका उम्र 10 साल हो 14 साल हो 18 साल हो या फिर 18 साल से ज्यादा हो तो उस time जो आपका saving account open कर रहा है उससे अगर आप debit card के लिए request करते हैं और अगर वो debit card तूरंत apply कर देता है तब तो दोस्तो आपको easily असानी से debit card मिल जाएगा चाहे आपका उम्र कम हो या फिर ज्यादा हो आपको ATM debit card मिल जाएगा और अगर दोस्तो account opening time में आपका ATM debit card apply नहीं होता तो आपको कम उम्र में debit card नहीं मिल पाएगा तो अगर आपको कम age में ATM debit card लेना है तो ये बात को ध्यान में जरूर रखे नहीं तो दोस्तो बाद में आपको बहुत जादा problem होगा अगर आपका age कम है और आप bank में जाओगे तो आपको आपका age कम है बोल करके bank से भगा दिया जाएगा आप self यानि खुद से ATM debit card apply नहीं कर पाओगे दोस्तो भारत में बहुत सारे bank है चाहे private हो या फिर government और सभी bank का अलग अलग rule है हाला कि government bank का same ही rule है bank of bada की बात करें तो bank of bada में आपका age 18 साल से कम है मतलब 15 साल है या फिर 17 साल है और आपका manual account है तो आपको easily वहाँ पर debit card मिल जाएगा आप debit card के लिए apply कर सकते हैं दोस्तो यहाँ पर कुछ bank की बात करें तो bank of bada, access bank, पंजाब national bank और Indian bank अगर इन बैंकों में आपका manual saving account है तो आप अपने guardian के जरिये debit card के लिए apply कर सकते हैं मतलब अगर आपका उम्र कम है तो आप अपने guardian याने अपने मम्य पापा के जरिये भी अपना ATM debit card बनवा सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तो अगर आपका minor account है या फिर आप student account open करवा रहे हैं तो दोस्तो आपको account opening करवाते ही वहाँ पर तूरंद ATM debit card के लिए form पर tick करवा देना है ताकि आपको easily ATM debit card मिल सके और दोस्तो अगर आपको minor account पर ATM debit card मिलता है तो उसका limit normal debit card से कम रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तो आप उस debit card से phone पर Google पर सभी use कर सकते हैं तो आप debit card इस तरीके से ले सकते हैं और अगर आपका age 18 से कम है 10 साल है 15 साल है या फिर 17 साल है तो आपको ATM debit card लेनी के लिए थोड़ा सा problem हो सकता है लेकिन आप अपने guardian के जरिये भी ATM debit card ले सकते हैं तो आप नीचे comment करके जरूर बताये दोस्तो आपको कितने age में ATM debit card मिला है तो I hope दोस्तो आज के वीडियो आपके लिए helpful हुआ होगा दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को like और share जरूर करें दोस्तो हमारे इस चैनल पर banking और government से related content आते रहता है अगर आप tension free banking करना चाहते हैं नए नए अपडेट्स लेना चाहते हैं तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और notification bell को भी all पर share करके रख दे तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए टेग के आप